So hey guys and welcome to another video of my channel. और आज के वीडियो में हम एक काफी डिमांडेड टॉपिक के ऊपर Ranking वीडियो बनाने वाले हैं, जो कि है top 10 anti heroes of all time. Anti heroes यानी कि ऐसे कैरेक्टर जो कि ना सुपर हीरो है ना सुपर विलन है, ऐसे कैरेक्टर्स जो कि सुपर हीरो की तरह आइडियली नहीं सोचते ना विलन की तरह एविल तरीके से सोचते हैं, वो बस ड्राइव होते हैं अपने मोटिव्स के थ्रू। और इसलिए ऐसे Anti-Heroes के साथ हम काफ़ी कनेक्ट कर पाते हैं, हमें वो रिलेटेबल लगता है क्योंकि हम अपने आप को उनके साथ जोड़ के देख सकते हैं। उनकी स्टोरीज भी एक्चुअली बहुत अमेजिंग होती है। तो आज ऐसे ही कैरेक्टर्स को हम रैंक करने वाले हैं। और मैंने कैरेक्टर्स तो ऑफ ऑल टाइम लिया है, पर ज़्यादातर ऐसे ही कैरेक्टर्स आएंगे जो मूवीज़ वगैरह में अपीयर हो चुके हैं, क्योंकि अगेन हम इन कैरेक्टर्स को पॉपुलैरिटी के बेसिस पर रैंक करेंगे और जिनके ऊपर ज़्यादा मूवीज़ या फिर सीरीज़ बनी है वो ऑब्वियसली लोगों के ज़्यादा पॉपुलर होंगे। और यहाँ पे आपको मैं अपना पर्सनल ओपिनियन भी बताऊंगा, इन कैरेक्टर्स की ओरिजिनल स्टोरी को हम थोड़ा सा देखेंगे, कुछ फैक्ट्स को देखेंगे। तो without wasting any more time चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। And here I would like to thank Redwolf dot com जिन्होंने इस वीडियो को देखा, उन्हें आइडिया पसंद आया तो उन्होंने मुझे कुछ गिफ्ट्स भेजे हैं। जैसे उन्होंने मुझे यहाँ पे पनिशर को लेकर हुडी भेजी है, आप देख पा रहे होंगे काफ़ी अच्छी है, जिसे काफ़ी एक्साइटिंग है। उन्होंने मुझे Loki को लेकर भी हुडी भेजी है, कुछ कप्स भेजे हैं Loki और Deadpool जैसे कैरेक्टर्स को लेकर, और इवन Deadpool की जो टी शर्ट्स है उस पर काफ़ी फनी चीज़ें लिखी हुई है, मुझे बहुत पसंद है। उनके पास मूवीज़ को लेकर भी टी शर्ट्स है, जैसे Venom let there be carnage की टी शर्ट है, इस बारे में नो वे होम की टी शर्ट है जिसके ऊपर हेलो पीटर लिखा हुआ है। तो चीज़ें बहुत अच्छी है, I am sure कि आपको पसंद आएगी। अगर आप शॉपिंग का प्लान कर रहे हैं ना तो एक बार इनकी वेबसाइट जरूर चेकआउट कर लेना। जैसे कैप्टन अमेरिका वाली टी शर्ट है जो कि अब तो मेरी फेवरेट बन चुकी है, I can make sure कि इनकी क्वालिटी भी बहुत अप टू the mark है, तो एक बार तो चेकआउट कर ही लेना। Number 10 doctor octopus. तो डॉक्टर ऑक्टोपस आजकल एक ट्रेंडिंग Anti-Hero है। डॉक्टर ऑक्टोपस को हमने पहली बार देखा था टोबी मैक्वायर के स्पाइडरमैन 2 में, जहां पे उनका इंट्रोडक्शन और ऑलमोस्ट पूरी मूवी में वो एज अ विलन रहे थे। पर मूवी के एंडिंग में हम जान पाते हैं कि किस तरीके से डॉक्टर ऑक्टोपस के अंदर एक हीरो छुपा हुआ होता है, जब वो अपने आप को सेक्रीफाइस करते हैं न्यूयॉर्क सिटी को बचाने के लिए और अपने खुद के ही क्रिएट किए हुए पागलपन को रोकने के लिए। और एक्चुअली डॉक्टर ऑक्टोपस कोई विलन नहीं होते, वो बस एक नॉर्मल साइंटिस्ट होता है जो कि अपने एक्सपेरिमेंट को लेकर काफी ज्यादा क्रेजी है, और फिर वो अपने लिए ही जो न्यूरल कनेक्शन से जुड़े हुए आर्म्स क्रिएट करते हैं वो उन्हें खुद को कंट्रोल करने लगता है। और इसी चीज़ की वजह से स्पाइडरमैन नो वे होम के इनिशियल पार्ट में भी वो एज अ विलन बिहेव कर रहे थे। पर जब उनके आर्म्स ठीक हो गए, जब उनकी उन चिप को करेक्ट कर दिया गया जो कि उन्हें कंट्रोल करती थी, उनका आर्टिफिशियल एआई जो कि उन्हें मैनिपुलेट करके उनसे खराब काम करवाता था, उसके बाद डॉक्टर ऑक्टोपस ने दिखाया कि वो एक्चुअली दिल से एक हीरो है और उन्होंने स्पाइडरमैन की हेल्प भी की। Number 9 Gamora and Nebula. तो नंबर 9 पे मैं गमोरा और नेबुला को कंबाइनली रख रहा हूँ, जो कि एक्चुअली में तो गैलेक्सी के सबसे पावरफुल सुपर विलन्स की बेटियां हैं।
पर हमें स्टोरीज में अक्सर ये कैरेक्टर्स एक सुपर हीरो का रोल प्ले करती हुई दिख जाती है। और नेबुला के स्टोरी आर्क को तो एमसीयू में काफी अच्छे से दिखाया गया है, जहां पे इनिशियली वो गमोरा को सिर्फ और सिर्फ इसलिए हेट करती है क्योंकि उसका एक टेरिफिक पास्ट है। थैनोस उनके बीच में फाइट करवाता था और जब भी नेबुला हारती थी वो नेबुला के एक पार्ट को किसी मैकेनिकल पार्ट से रिप्लेस करता जाता था, जो कि काफी क्रूअल था। और इसी चीज की वजह से नेबुला में गमोरा के खिलाफ हेट होता है। पर हम देखते हैं कि गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी के सेकंड मूवी में किस तरीके से दोनों बहनों के बीच में पैचअप होता है और फिर चीजें आगे जाके प्ले आउट होती है। और गमोरा किस तरीके से एक बहुत अच्छी Anti-Hero है, किस तरीके से वो एक विलन में से एक हीरो में कन्वर्ट हुई, वो आप एंड गेम के एग्जांपल से देख सकते हैं, जहां पे पास्ट वाली नेबुला अभी भी थैनोस के साथ थी और प्रेजेंट वाली नेबुला ने अवेंजर्स का साथ दिया था। और हाँ, काफी सारे लोग क्वेश्चन करेंगे कि गमोरा कैसे एक विलन है, वो तो एक शॉर्ट ऑफ Anti-Hero ही है, उसने हमेशा से गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी की टीम का साथ दिया है, तो ऐसा नहीं है। वो गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी की पहली मूवी के इनिशियल पार्ट में पीटर क्विल और ग्रूट और रॉकेट को नुकसान पहुंचा चुकी है। हाँ, इवेंचुअली वो अपने रिडेम्पशन को पा लेती है और एक हीरो बन जाती है। पर एंड गेम में हमने देखा है कि अब एमसीयू में 2014 वाली गमोरा आ चुकी है जिसने इस फेज को मिस किया है और मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि उसके अंदर अभी भी वो एविल जिंदा है, जो कि थैनोस के मोटिव्स में मानता है और कॉमिक्स में वो एक कर चुकी है। अगर आपको इन्फिनाइट वार्स की स्टोरी नहीं पता तो वहां पे गमोरा रिक्विप बनती है और थैनोस की जगह खुद सारे इन्फिनिटी स्टोन्स को कलेक्ट करके यूनिवर्स में बैलेंस बनाने की कोशिश करती है। तो आई स्ट्रांगली बिलीव कि ऐसा कुछ ना कुछ एमसीयू में भी होगा और इसलिए वो लोग 2014 की गमोरा को एमसीयू में लाए हैं। नंबर 8 पनिशर। तो नंबर 8 पे जो कैरेक्टर है उसके बारे में शायद ज्यादा लोग नहीं जानते होंगे, पर जो लोग इस कैरेक्टर को जानते हैं I am sure कि वो उसके फैन बन चुके होंगे। पनिशर हमें नेटफ्लिक्स की सीरीज में दिखा था, जो कि एक्चुअली तो एमसीयू के अंडर ही बनी है, पर उसे एमसीयू में कैनन नहीं किया गया। बट don't worry, हमें पनिशर शॉर्टली एमसीयू की मूवीज में भी दिखेगा। और पनिशर यानी कि फ्रैंक कैसल की स्टोरी भी बहुत इंस्पायरिंग है। फ्रैंक कैसल एक एजेंट होता है और कुछ विलन्स आके उसकी पूरी फैमिली को मार देते हैं, जिसकी वजह से पनिशर ये डिसाइड करता है कि ऐसे नॉर्मल तरीकों से, ऐसे एथिक्स के साथ चल के कुछ नहीं होगा, विलन्स को उन्हीं की भाषा में जवाब देना होगा। और इसलिए फिर वो निकल पड़ता है अपने हंट के ऊपर, जहां पे वो एक एक करके विलन्स और गुंडों को मारने लगता है। पनिशर ये कभी भी नहीं सोचता कि सामने कौन है, उसकी गन किसके ऊपर चल रही है, वो बस विलन्स और क्रिमिनल्स को देखते ही उन्हें मार देता है। वो बस सिर्फ और सिर्फ पनिश करने में बिलीव करता है और इसलिए उसका नाम भी पनिशर पड़ा है। और पनिशर का एक्शन हमें जब भी देखने को मिलता है वहां पे गन्स का और वायलेंस का खुल के यूज होता है। वो ऑलमोस्ट सारे आर रेटेड सीन्स है, तो कुछ लोगों को वो बहुत पसंद आते हैं। और एक्चुअली में जब बैटमैन जोकर को पकड़ता है फिर भी उसे छोड़ देता है, या फिर स्पाइडरमैन या फिर कैप्टन अमेरिका जैसे कैरेक्टर्स जब विलन को पकड़ते हैं तब भी उन्हें जिंदा छोड़ देते हैं और विलन्स वापस आके उन्हीं को परेशान करते हैं, तब ये चीज हमारे लिए काफी फ्रस्ट्रेटिंग होती है। पर मैं पनिशर की बात करूं तो पनिशर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, वो विलन को पकड़ते ही उसे मार देगा और इसलिए शायद ये कैरेक्टर काफी लोगों को एक साइकोलॉजिकली पसंद आता है, काफी लोगों के लिए ये कैरेक्टर एक फीलिंग ऑफ सेटिस्फेक्शन के साथ जुड़ा हुआ है, तो ये काफी पॉपुलर कैरेक्टर है। Number 7 John Constantine.
तो नंबर सेवन पे अगेन जॉन कॉन्स्टेंटाइन का कैरेक्टर है, जिसके बारे में कम लोग जानते होंगे क्योंकि ये कैरेक्टर आज तक किसी सिनेमैटिक यूनिवर्स में हमें प्रॉपरली नहीं दिखाया गया। ये लिस्ट का अकेला ऐसा कैरेक्टर है जिसे लेकर ढंग से कोई रिसेंट मूवी नहीं बनी है। इस कैरेक्टर को लेकर पहले मूवीज बनी थी जो कि पुरानी है और कम लोगों ने देखी है, तो कैरेक्टर थोड़ा सा कम पॉपुलर है। पर जिन्होंने भी Justice League Dark Apokolips War देखी है, मुझे उन्हें एक्सप्लेन करने की बिल्कुल जरूरत नहीं कि कैरेक्टर इस लिस्ट में क्यों है। जॉन कॉन्स्टेंटाइन एक ऐसा कैरेक्टर है जो कि मैजिक में काफी ज्यादा एक्सपर्ट है। वो दिल से भी अच्छा है, पर वो हमेशा अपने आप को कभी भी रिस्क में नहीं डालता, वो अपना फायदा देख ही लेता है। वो बड़े से बड़े डीमंस जैसे कि ट्राइगॉन को भी ट्रिक कर चुका है और इसलिए उसे हेलब्लेजर कहा जाता है। और यहाँ तक कि ऑन the same way वो जस्टिस लीग के मेंबर्स को भी ट्रिक कर चुका है अपने पर्पस के लिए। तो हाँ, इसीलिए एक sort of anti hero character है। और अगेन जिन्होंने डीसी की एनिमेटेड मूवीज देखी है वो जानते हैं कि जॉन कॉन्स्टेंटाइन क्या चीज है। Number six winter soldier. तो विंटर सोल्जर ऐसा कैरेक्टर है जिसकी स्टोरी को काफी अच्छे से एमसीयू की मूवीज में कवर किया गया है and that's why I can make sure कि अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप जानते ही होंगे काफी कुछ विंटर सोल्जर की स्टोरी के बारे में। बकी बार्न्स जो कि स्टीव रॉजर्स का काफी अच्छा दोस्त होता है, उसका बेस्टेस्ट फ्रेंड होता है इवन बिफोर कि वो कैप्टन अमेरिका बना था, और उस उन्होंने डिसाइड किया है कि वो till the end of the line साथ में लड़ेंगे। पर फिर एक एक्सीडेंट होता है जो कि हमेशा के लिए बकी को एक विलन में कन्वर्ट कर देता है, यानी कि विंटर सोल्जर में। और ऑलमोस्ट 17 इयर्स तक जब कैप्टन अमेरिका बर्फ में थे, विंटर सोल्जर हाइड्रा का एक एजेंट या फिर असैसिन बन के हजारों मासूमों को और इनोसेंट को मारता है। यहाँ तक कि उसने टोनी के फादर और मदर को भी मारा था और ब्लैक विडो पे भी वो हमला कर चुका था, यानी कि वो हमेशा से ऑलमोस्ट 17 इयर्स तक एक विलन रहा। पर जब 17 इयर्स बाद कैप्टन अमेरिका को पता चलता है कि एक्चुअली में विंटर सोल्जर और कोई नहीं बल्कि बकी बार्न्स है, और फिर बकी को वापस लाने का उनका जो स्ट्रगल होता है वो सच में इमोशनल होता है। और Falcon and the Winter Soldier की सीरीज में हमने और अच्छे से देखा कि जब वो अच्छा बन चुका है उसके बाद भी उसने जो बुरे काम किए हैं उसकी वजह से उसका जो स्टेट ऑफ माइंड और उसका गिल्ट है वो उसे किस तरीके से सताता है और वो किस तरीके से उसे फाइट करता है। और हमने ये भी देखा कि जब वकांडा में उसे हाइड्रा के कोर्ट से रिलीफ मिली थी तब उसका जो पेन था जो कि वो लिटरली रो पड़ा था, और विंटर सोल्जर की यही एपिक स्टोरी उसे इस लिस्ट में नंबर सिक्स पे लाती है। Number five ghost rider. अब इस पूरी लिस्ट में जितने भी Anti-Hero है उसमें सबसे ज्यादा कूलेस्ट Anti-Hero मुझे घोस्ट राइडर ही लगता है। लिटरली एक बुलेट जो भी पूरी फ्लेमिंग है, फ्लेमिंग चेन्स, फ्लेमिंग स्कल, इससे मतलब इससे ज्यादा कूल और क्या हो सकता है। पर इस कूल लुक के पीछे एक पेनफुल स्टोरी है। जॉनी ब्लेज नाम का एक लड़का जो कि एक नॉर्मल लड़का होता है, स्टंट्स को परफॉर्म करता है, वो अपनी फादर की जान बचाने के बदले डीमन मेफिस्टो से सौदा करता है। वो उसे अपनी सोल दे देता है और बदले में उसे मिलती है स्पिरिट ऑफ वेंजेंस, यानी कि घोस्ट राइडर की स्पिरिट। अब स्पिरिट वैसे तो नॉर्मली बिहेव करती है, पर उसके आसपास जब कोई ऐसा इंसान होता है जिसने काफी सिन यानी कि पाप किया है, तब वो स्पिरिट एक्टिवेट हो जाती है और फिर तो वो उसे मार के ही दम लेती है। एक तरीके से घोस्ट राइडर डीमन मेफिस्टो के लिए एक जरिया है जिसकी मदद से वो ऐसे लोगों को हेल में लाकर सफर करवा पाए जिन्होंने अपने जीवन में काफी पाप किए हो। और घोस्ट राइडर के कैरेक्टर को लेकर सोनी ऑलरेडी दो मूवीज बना चुका है पास्ट में, जो कि पर्सनली मुझे तो अच्छी लगती है, बट I seriously want के कैरेक्टर जल्द से जल्द हमें एमसीयू में दिखे। और एक कैरेक्टर एमसीयू में दिखने भी वाला है। ऐसे रूमर्स है कि कैरेक्टर अगेन हमें Doctor Strange into Multiverse of Madness में दिखेगा, एक पूरे रिबूट, नए स्टोरी और नए एक्टर के साथ। तो मैं इस चीज को देखने के लिए काफी एक्साइटेड हूँ। Number four, Harley Quinn in the Suicide Squad. तो नंबर फोर पे है Harley Quinn in the Suicide Squad. और पहले मैं बात करता हूँ हार्ले क्विन की, क्योंकि हार्ले क्विन की स्टोरी में सब कुछ है। हार्ले क्विन मेरे हिसाब से एक कंप्लीट Anti-Hero है, जिसकी स्टोरी में फाइट है, फन है और तो फेमिनिज्म भी है। अल्टीमेटली ये कैरेक्टर ही फैसिनेटिंग है। हार्ले क्विन जो कि पहले तो एक नॉर्मल साइकोलॉजिस्ट होती है, यानी कि एक डॉक्टर जिसे जोकर की ट्रीटमेंट का काम मिलता है, पर जोकर ऐसे लेवल का साइकोपैथ है कि वो खुद तो ठीक नहीं होता, वो हार्ली को ही मेंटली बीमार कर देता है, उसे जोकर से अटैचमेंट हो जाता है। इसी के चक्कर में वो एक क्रिमिनल या फिर जोकर के साइकिक बन के रह जाती है। पर इवेंचुअली वो रियलाइज करती है कि वो गलत कर रही है और फिर वो अपने रिडेम्पशन को जिस तरीके से पाती है उसे डीसीयू में भी काफी ब्यूटीफुली दिखाया गया है। हार्ले क्विन अब तक हमें डीसी की तीन मूवीज में दिख चुके हैं, जो कि अपने आप में एक रिकॉर्ड है, क्योंकि कैरेक्टर डीसी की तीन तीन मूवी में दिखा है, यानी कि द सुसाइड स्क्वाड में, सुसाइड स्क्वाड की पहली मूवी और Harley Quinn and the Birds of Prey में भी। पर जिस तरीके से हर एक मूवी में इस कैरेक्टर को फैबुलस वे में दिखाया गया, ये कैरेक्टर आपको बिल्कुल हिला के रख देगा। मैं तो मतलब फैन हो चुका हूँ इस कैरेक्टर का। और यहाँ पे मुझे सुसाइड स्क्वाड की भी बात करनी होगी। देखो सुसाइड स्क्वाड की पहली मूवी तो इतनी अच्छे से नहीं बनाई गई, पर यहाँ पे भी डेड शॉट का जो कैरेक्टर था वो डीसी की कॉमिक्स के ग्रेटेस्ट Anti-Heroes में से एक है। और द सुसाइड स्क्वाड में एक एक कैरेक्टर जो हमें दिखाया गया है, मतलब मैं पर्सनली एक एक कैरेक्टर को बहुत पसंद करने लगा हूँ। पीस मेकर का कैरेक्टर है जो कि किसी भी हाल में पीस को बनाना चाहता है और अल्टीमेटली वो खुद ही वायलेंस का सहारा लेता है। या फिर किंग शार्क का कैरेक्टर है जो कि आधा ह्यूमन और आधा शार्क है, उसके अंदर शार्क की हंगर है तो ह्यूमन के इमोशंस भी है। या फिर ब्लड स्पोर्ट का कैरेक्टर जो कि एक्चुअली तो सुपरमैन का एक विलन था, पर मूवी के एंड में वो प्रॉपर सुपर हीरो बन जाता है अपने अंदर की अच्छाई को लेकर। तो ये कैरेक्टर्स मुझे बहुत पसंद आया है। और पीस मेकर को लेकर तो सीरीज भी आ रही है, उसके ऊपर मैंने सेपरेट वीडियो बनाया है, उसको देखना मत भूलना। और इस सीरीज के लेकर भी आगे हम बात करेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल मत भूलना। नंबर टू, Venom. अब देखो फिर वो कोई भी स्पाइडरमैन हो, चाहे वो टोबी मैक्वायर का स्पाइडरमैन हो जिसकी थर्ड मूवी में हमें Venom दिखा था, टॉम हॉलैंड का स्पाइडरमैन हो जहां पे हमें Venom और स्पाइडरमैन का क्रॉसओवर दिखा था, Venom को एमसीयू में लाया गया, या फिर शायद अमेजिंग स्पाइडरमैन की थर्ड मूवी की बात चल रही है जहां पे ऐसा कह रहे हैं कि Venom अपीयर होगा। वो कोई भी स्पाइडरमैन हो, स्पाइडरमैन की कोई सी भी स्टोरी हो, वहां पे Venom और स्पाइडरमैन का क्रॉसओवर तय है। और Venom को always as a anti hero portray किया जाता है। और Venom की दो मूवीज जो कि सोनी ने बनाई है वो भी मुझे पसंद आई। इन मूवीज में Venom के कैरेक्टर को काफी अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है, जो कि इसे काफी सारे लोगों का फेवरेट भी बना चुकी है।
इस मूवी में हम देखते हैं कि किस तरीके से Venom एक्चुअली अर्थ पे आया था अर्थ को इन्वेड करने के लिए, कि वो अर्थ की जो अलग अलग लाइफ फॉर्म है उसके साथ सिम्बियोटिक रिलेशन बनाए और धीरे धीरे सारे सिम्बियोट्स अर्थ पे आए और उसे इन्वेड कर दे। पर एडी के साथ मिलके वो रियलाइज करता है कि एक्चुअली ये गलत है, यहाँ पे वो जो लाइफ फॉर्म रह रही है वो अपने आप में एक इंटेलिजेंट लाइफ फॉर्म है, उनकी खुद की लाइफ है, खुद की चॉइसेस है, और अगर वो उनके ऊपर कंट्रोल कर लेंगे तो वो एक एविल काम होगा, उसे वो नहीं करना चाहिए। और हाँ, एडी के साथ रह के जिस तरीके से वो एक फ्रेंडशिप भी डेवलप करता है उसे देखने में बहुत मजा आता है। और मैं पर्सनली ऐसा मानता हूँ कि सोनी की मूवीज में Venom को बिल्कुल हीरोइक वे में दिखाया गया, उस वहाँ पे उसका Anti-Hero वाला एंगल थोड़ा मिसिंग है, पर I am sure कि अब एमसीयू में आगे जाके जो Venom हमें दिखाया जाएगा वहाँ पे इस एंगल को लेकर भी अच्छे से काम होगा। नंबर टू, Loki. अब शायद यहाँ पे कोई ही एक आध ऐसा बंदा होगा जो कि Loki के बारे में नहीं जानता होगा। हमने देखा थॉर की पहली मूवी में Loki को एज अ विलन, और हमने थॉर रैग्नारोक में Loki को थॉर की हेल्प करते हुए भी देखा। हमने एवेंजर्स की पहली मूवी में Loki को एज मेन विलन देखा, तो हमने अवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर में देखा कि किस तरीके से Loki ने अपने आप को थैनोस को रोकने के लिए सेक्रीफाइस कर दिया। अगर मुझे किसी पर्सन को एक ही एग्जाम्पल देके समझाना होगा कि एक Anti-Hero क्या है, तो मैं उसे Loki का एग्जाम्पल दूंगा। Loki हमेशा से ही थॉर को चैलेंज करता हुआ आया है, क्योंकि उसे बचपन से ही ऐसा लगने लगा था कि सिर्फ और सिर्फ इस रीजन की वजह से कि वो अडॉप्टेड है उसे एसगार्ड का थ्रोन नहीं मिल सकता। हमने देखा कि किस तरीके से थॉर कहता है कि बचपन में ही Loki ने सांप बन के थॉर को मारने की कोशिश की, और इवन काफी सारे मौकों पे वो थॉर को मारने की या फिर उसे हराने की कोशिश करता हुआ आया है, पर दिल से वो अभी भी थॉर को अपना भाई मानता है और उसे प्यार करता है। Loki की पहली इंप्रेशन हमारे दिमाग में यही आती है कि वो मास्टर ऑफ मिसयूज है, उसका कभी भी भरोसा नहीं किया जा सकता। पर what if के एपिसोड में हमने देखा कि अगर ओडिन Loki को अडॉप्ट ना करते तो क्या होता, वो फ्रॉस्ट जायंट्स का किंग होता, उसके और थॉर के बीच में दोस्ती थी वो भी काफी गहरी। पर इन द सेम वे वहां पे Loki नहीं था जो कि थॉर को चैलेंज करे, और इसलिए थॉर का एरोगेंस नेक्स्ट लेवल पे जा चुका था। ये चीजें Loki के इंपॉर्टेंस को दिखाती है। हमने Loki की सीरीज में ये भी देखा कि जब टीवी में Loki को उसका फ्यूचर दिखाया गया कि कैसे उसने अपने भाई को डिसअपॉइंट किया, वो खुद अपनी मदर और इवन ओडिन के डेथ का रीजन बना इनडायरेक्टली, तब कैसे वो बिल्कुल टूट चुका था और वो मतलब सच में वहीं पे रोने लगा। और ये चीज़ देख के मैं Loki के साथ पूरी तरीके से इमोशनली कनेक्ट हो गया था। और Loki की सीरीज में अगर मैं बात करूंगा तो बातें चलती ही जाएगी। Loki की सीरीज मेरी फेवरेट सीरीज है। मैं बस इतना कहूंगा कि मैं सेकंड सीजन के लिए डैम एक्साइटेड हूँ। Number one, Deadpool. अब I know काफी सारे लोग बोलेंगे कि यहाँ पे Loki Deadpool से बेटर Anti-Hero है या फिर Venom Deadpool से बेटर है, पर एक बात आपको जान लेने की जरूरत है कि Deadpool अब तक का सबसे पॉपुलर Anti-Hero है। और इवन कुछ सर्वेज हुए थे सुपर हीरोज और Anti-Heroes या फिर विलन्स की पॉपुलैरिटी को लेकर, वहां पे ऐसे सामने आया कि Deadpool कैप्टन अमेरिका और आयरन मैन जैसे कैरेक्टर्स से भी ज्यादा पॉपुलर है। और इसका सिंपल रीजन यही है कि Deadpool ने हमें ऐसी कई सारी चीजें दिखाई जो कि आज तक हम नहीं देख पा रहे थे, जैसे कि पनिशर की तरह विलन्स के ऊपर गन चला देना बिना सोचे समझे, या फिर अपने स्वॉर्ड की मदद से विलन्स को बीच में से ही स्लाइस कर देना, वो आर रेटेड एक्शन, या फिर विलन के सामने भी लेम से लेम जोक मारना और फोर्थ वॉल को ब्रेक करके ऑडियंस के साथ सीधे बात करना।
Deadpool वेड विल्सन नाम का एक मर्सिनरी होता है जिसे एक बीमारी यानी कि कैंसर हो जाता है, उसकी वजह से उसे एक एक्सपेरिमेंट का पार्ट बनाया जाता है जहां पे उसे मिलता है उसका हीलिंग फैक्टर और रिजनरेशन फैक्टर। अब ये पावर अगेन बहुत सही है, देखने में बिल्कुल अनमैचेबल है। Deadpool गोलियों को अपने ऊपर ले लेता है, ब्लास्ट में पूरी तरीके से उड़ जाता है, उसके पैर तक कट जाता है, फिर भी वो सारी चीजों को वापस रिग्रो कर लेता है। और ये देख के भी ऑडियंस को शायद बहुत मजा आता है और इसलिए भी Deadpool लोगों का फेवरेट बन चुका है। और यहाँ पे Deadpool के बारे में काफी इंटरेस्टिंग फैक्ट कि एक्चुअली में Deadpool को कॉपी किया गया था डीसी के डेड स्ट्रोक नाम के कैरेक्टर से, जिसका नाम स्लेड विल्सन होता है, और इवन उसके नाम को भी कॉपी कर दिया गया और Deadpool का नाम वेड विल्सन रख दिया गया। काफी सारी चीजें हैं जो कि दोनों के बीच में बिल्कुल कॉपी की है मार्वल ने और Deadpool के कैरेक्टर को क्रिएट किया है। पर अब तो Deadpool की पॉपुलैरिटी स्लेड विल्सन से भी कहीं ज्यादा है, डेड स्ट्रोक से भी बहुत बढ़ चुकी है। और इवन ऐसे कहीं सारे कैरेक्टर्स हैं जिनको कॉपी किया गया है, उनके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया है, आपको एंड स्क्रीन के ऊपर मिल जाएगा। तो बस आज के वीडियो को तो यहीं पे रैप अप करते हैं। और हाँ, मुझे तो Anti-Heroes काफ़ी पसंद आने लगे हैं। कभी कभी तो मैं सुपर हीरो से ज़्यादा भी Anti-Heroes को देखने में एंजॉय करता हूँ। उनके बारे में यही डिसाइड करना मुश्किल होता है कि उनका सुपर हीरो मोड ऑन है या फिर सुपर विलन मोड ऑन है। जो भी हो देखने में मज़ा बढ़ाता है। तो होप्स हो कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। और हाँ, अगेन रिपीट करूंगा, Redwolf डॉट कॉम को चेकआउट करना मत भूलना। काफ़ी सारी अच्छी अच्छी टी शर्ट्स है, आपको पसंद आएगी आएगी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चेकआउट कर लो, कुछ अच्छा लगे तो खरीद भी लो। That is it for today guys. अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर यहाँ पे नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलता है हमारे अगले वीडियो में।